नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Grand Jyotish Secrets. मिथुन राशि वालों, कौन है जो आपके सपनों में आता है? कौन है जिससे आप प्यार करते हैं पागलपन की हद तक? और कौन है जो आपके ख्वाब सजाता है, आपके लिए जीना चाहता है, आपके लिए दो पल सुकून के निकालना चाहता है? आखिर वो कौन है? आज हम आपके प्यार के बारे में ही बात करेंगे, तो वीडियो के अंत तक बने रहिए। और ये प्रेडिक्शन चंद्र राशि पर आधारित है। जो मिथुन वाले हैं ना, क्योंकि ज्योतिष में ऐसा कहा जाता है कि वायु तत्व की राशि है और मिथुन राशि बुध की राशि है। बड़े ही बुद्धिमान होते हैं, ज्ञानवान होते हैं, टैलेंटेड होते हैं। अगर हम इनके बारे में दो बातें कहना चाहें आपसे कि ये कैसे होते हैं, इनके जीवन की सच्चाई क्या है, इनका व्यक्तित्व कैसा होता है, तो पहले हम यही जानते हैं, फिर बातें करेंगे इनके प्यार की, तो आपको समझना आसान हो जाएगा। जो मिथुन राशि का प्रतीक चिन्ह है, आपने देखा होगा जुड़वा है। जुड़वा का मतलब हाना, एक साथ दो चीजें, द्वंद्व। व्यवहार में भी ये चीजें होती है, दो विपरीत चीजें एकदम से कंफ्यूजन वाली, कभी हाँ कभी ना, अक्सर दो राह पर आ जाते हैं। अब एक दिन अगर आपको किसी बात के लिए यह दिन बता रहे हैं तो दूसरे दिन हो सकता है आपको कहें कि रात। अब ऐसे में एकदम से विपरीत, प्यार और नफरत दोनों ही चीजें एक ही समय में एक ही साथ, कंफ्यूजन की भावना। कभी-कभी इनके लिए भेद करना मुश्किल हो जाता है कि ये किधर जाना चाहते हैं, भ्रम में पड़ जाते हैं। और कभी-कभी इनके पास रहने वाले भी लोग भ्रमित हो जाते हैं। अब यहाँ पर दुश्मन को भी कभी-कभी ये सोचते हैं कि ये बहुत अच्छे हैं उनके लिए, यानी कि इनकी जो अंदर की शक्ति है सब कुछ चाहते हुए भी इनको अनजाना बना देती है और फिर ये धोखा खा जाते हैं, समय का दुरुपयोग कर लेते हैं। लेकिन अच्छा बोलते हैं, मजाकिया होते हैं, जिससे भी बात कर लें उनको दोस्त बना लेंगे, अपने ही सांचे में ढाल लेंगे। चूँकि बुध इनका राशि का स्वामी है तो इनके व्यक्तित्व में जो एक बहुत खूबसूरत सा गुण छिपा है, जो चतुराई है, वो बुध के कारण है। लेकिन बुध अगर दिमाग दे रहा है तो दिमाग में बेचैनी भी दे रहा है और चंचलता भी दे रहा है। अगर बुध आपको अच्छी बातें करने की कला दे रहा है तो सुनने वाला भी बना रहा है। लेकिन बुध यहाँ पर अकेले सब कुछ नहीं कर सकता, तो कैसे अपनी चीजों को बेहतर करे, आज हम ये भी बताएंगे। ऊपर से चल रही है शनि की साढ़े साती। एक बात जान लें कि बुध जो है ना, बुद्धि देता है, लेकिन आपको शनि हम भाग्य का जो साथ है वो शनिदेव के कारण मिलता है। तो यहाँ बुध आपको भ्रमित कर रहा है तो किस्मत का धनी बनाएगा शनिदेव।
अब थोड़ा और आगे बढ़ें। चूंकि वायु तत्व की प्रमुख राशि है, और वायु का मतलब है बहते रहना, फ्लो और स्थिरता। लेकिन आपके जीवन में सकारात्मक चीज़ों का अगर आप सही सदुपयोग करें तो बेहतर है। बहुत आसानी से कभी-कभी आप ऊब भी जाते हैं। आपके अंदर जो आपका पॉजिटिव गुण है वो है आपका बुद्धिमानी, आपका विनोदी स्वभाव का होना, और आप कहीं भी रहते हैं माहौल को खूबसूरत बना देते हैं। कमजोरी यह है कि अपने ही निर्णय पे आप डिग नहीं सकते, अडिग नहीं रह सकते, बल्कि इधर-उधर भटक जाते हैं। मन आपका निरंतर भटकता रहता है और ये चीज़ें आपके लव रिलेशनशिप में भी थोड़ी सी कभी-कभी परेशानियां पैदा कर देता है। तो इन चीज़ों से आपको बाहर निकलना होगा। अब हम चूंकि हमने आपसे वादा किया है आपके प्यार के बारे में बात करेंगे। जो मिथुन वाले होते हैं ना, बहुत खूबसूरत होते हैं। इनकी आंखें बहुत खूबसूरत होती हैं और क्विक जवाब भी इनके पास हर एक शब्द का हाजिर होता है। आप कोई भी टॉपिक पे बात कीजिए, वो वहाँ पे बहुत ही खूबसूरत सधे हुए अंदाज में उसका जवाब देंगे और माहौल को बहुत खूबसूरत बना देते हैं। एकदम से परफेक्ट होते हैं मिथुन वाले। बस एक कमजोरी है तो कमजोरी पर आपको विजय प्राप्त करना होगा। इनका बात करने का जो तरीका है दूसरों को आकर्षित करता है, हर किसी को अच्छा लगता है, शायद इसीलिए लोग इनके करीब आते हैं। कभी-कभी तो इतने खूबसूरती से जवाब देते हैं कि सामने वाला एकदम से उनके पास कोई जवाब ही नहीं होता। इनके स्वभाव में बचपना भी दिखता है। सुरक्षा की भावना के लिए पीछे मुड़ मुड़ कर देखते हैं, यानी हर एक चीज़ में अपने लिए एक जो होता है सुरक्षित माहौल वो ढूंढते हैं, सतर्क रहते हैं। ढेर सारे प्रतिभाओं के धनी होते हैं, बहुत सारे टैलेंट छिपे होते हैं। और मिथुन वाले जो है ना, सही टाइम मैनेजमेंट के लिए आपको एक छोटा सा काम करना चाहिए, क्या ये भी बताएंगे। देखिए, समानता और प्यार, समानता जो प्यार में खुशी प्रसन्नता लाए, लेकिन यहाँ पर पूर्ण स्वतंत्रता में बाधा भी देती है। अब अगर हम एक तरह से आपके लिए कहें तो प्यार आपके लिए खूबसूरत सा बंधन है। अगर नकारात्मक चीज़ों में हम बात करें तो आपके राह में सबसे बड़ा अगर रोड़ा अटकाने वाला कोई बंधन है तो वो प्यार है। अब आपका जो व्यवहार है, कभी-कभी बातें ऐसा करेंगे लगेगा आप खुद ही यहाँ पर फिसल रहे हैं। कभी-कभी धोखा भी खाते हैं और बहुत सारे हाँ ना जैसी चीज़ें प्यार और रिश्तों में सिर्फ आपको बंधन के रूप में नहीं देखना चाहिए, बल्कि स्वतंत्रता देनी चाहिए प्यार को भी, रिश्तों को भी, क्योंकि यही चीज़ें आपके लिए सबसे बड़ा रोड़ा भी है। अब हम आपके अगर प्यार की बात, प्रेम स्वभाव की बात करें तो देखिए आप बहुत ही ज़्यादा मनोरंजक होते हैं। जहाँ भी रहते हैं अपने साथी को खुश रखते हैं, अच्छी अच्छी बातें करते हैं, उनके लिए प्रेरणा स्रोत होते हैं, प्रेरणा देने वाले होते हैं और प्यार के साथ आप घंटों बातें भी कर सकते हैं। लेकिन कभी-कभी हर काम में लापरवाही भी करते हैं, चाहते हैं फटाफट से सब कुछ हो जाए। अब ये चीज़ें आपकी अधीरता का असंगत व्यवहार जब आप पर हावी होने लगता है ना, तो आपका प्यार आपसे दूर चला जाता है या जाने का प्रयास करता है। तो इसलिए कोई भी चीज़ करते हैं तो अधीर मत होइए, शांत रहिए, क्योंकि संबंधों में दोहरापन भी नज़र आ जाएगा तो कोई भी आपके साथ खुश नहीं खुशी महसूस नहीं करेगा। अब जिस पल आपको लगता है सब कुछ ठीक है, आप खुश रहते हैं, जिस पल आपको लगता है कि कुछ चीज़ें आपके विपरीत जा रही हैं, आप नाराज़ हो जाते हैं। तो ये चीज़ें भी प्यार के लिए सही नहीं है, तो इनसे भी आपको बाहर निकलना होगा। तो चलिए अब हम आते हैं अपने मुद्दे पे। तो पहले हमने आपसे वादा किया कि आपको बताएंगे भटकाव से कैसे बचें, कैसे अपने जीवन को बेहतर करें, कैसे अपनी लाइफ को ठीक करें। एक तो याद रखिए, रोज़ सुबह उठकर एक नियम बना लें कि हनुमान चालीसा का पाठ करना है और रोज़ शाम में ओम सं शनैश्चराय नमः का जप करना है, ये आपके लिए अच्छा रहेगा। तो चलिए अब अब आगे बढ़ते हैं। मिथुन वालों, वो कौन से लकी नाम वाले हैं जो आपके जीवन को खूबसूरत मोड़ दे सकते हैं, जो आपके जीवन में एक बहुत ही खूबसूरत सा शाम लेकर आ सकते हैं, वो कौन से लकी नाम वाले हैं जो आपके लाइफ को रोशन कर सकते हैं, या उनका साथ अगर मिल जाए तो जी, जीवन जीना आसान हो जाएगा, यहाँ पर सब कुछ सरलता से प्राप्त होगा और भटकाव नहीं होगा। तो देखिए आपके लिए दो अक्षर बहुत ही ज़्यादा शुभ हैं, र तालब सर, फिर से सुन लें, आर एस एच, एक बार फिर से, र यानी आर, तालब स यानी एस एच। जीवन में अगर आप चाहते हैं खूब सफलता मिले, आपकी कोई दुकान खोलना चाहते हैं, फैक्ट्री इंडस्ट्री खोलना चाहते हैं, आप चाहते हैं कि आपके जीवन में सब कुछ अच्छा हो, अगर एस या एस एच का प्रयोग करें या आपके साथ इनका रिश्ता जुड़ा है तो यकीन मानिए वो आपके लिए लकी होंगे, आपके लिए फ़ायदेमंद होगा एस या एस एच। ये ऐसे शब्द हैं जो आपके जीवन में चारों तरफ से आपको तरक्की ही तरक्की दिलाएंगे। तो मिथुन वालों, ये तो थी आपके लिए एक ऐसा शब्द जो आपको सफलता सरलता से दिलाएगा। लेकिन अब जो हम आपसे बात करेंगे वो है राशि की। वो कौन से राशियां हैं जिनका साथ आपके जीवन में अगर मिल जाए आपको तो आपका जीवन बहुत ही खूबसूरत हो जाए। तो मिथुन वालों देखिए, अगर हम आपके विवाह की बात करें तो मिथुन वालों का विवाह के बाद जो शुरुआत में वक्त होता है दो चार साल का, दो तीन चार साल का, बहुत दिक्कतें होती हैं। लगता है कि शादी टूट जाएगी, चलेगी नहीं, लेकिन थोड़े समय के बाद धीरे धीरे सब कुछ ठीक हो जाता है। ये तो ज़मीनी हकीकत है। लेकिन किनसे आपका प्यार का रिश्ता, किनसे आपका वैवाहिक जीवन अच्छा गुजरेगा, तो वो है कन्या राशि, धनु राशि और मीन राशि। कन्या, धनु और मीन। अब मान लेते हैं विवाह हो गया है शत्रु राशि से या कोई ऐसी राशि से, लेकिन आपका बन नहीं रहा, निभ ही नहीं रहा, क्या करें, परेशानी बहुत है। तो ऐसे में आप अपनी इंडेक्स फिंगर, अंगूठे के पास वाली उंगली जिसको हम तर्जनी उंगली कहते हैं, इसमें सोने का छल्ला धारण कीजिए या सोने की अंगूठी धारण करें तो अच्छा होगा। और गुरुवार के दिन व्रत रखें तो भी राहत मिलेगी। वैसे मिथुन वाली महिलाओं को ससुराल से ज़्यादा समस्या होती है, इसलिए आप सोना जरूर धारण करें। फिलहाल आपसे विदा लेंगे।